चलिए दोस्तों आज बनाने वाले हैं सुपर डेस्टी वेज बिर्यानी आप देखते रहे हैं कितनी बढ़िया और खिली-खिली बनी हैं तो चलिए पूरी वीडियो देखने के लिए बने रहे हैं बनाने वाले थी तो आप लोग के लिए शूट करने लगी हूं अभी तो आप देखें क्या बन रहा है आज तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले से आप से रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकोन जरूर दबा दें जिससे आने वाली सबी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलत ही रहेगी इस चीज की लाइट आ रही है उपर से लाइट सीधा पड़ रही है तो चले यह देखिए मैं बना रही हूं आज मिक्स वेस्ट पुलाओ जो बनाऊंगी मैं कडाई में खुला यह मैंने डेट गिलास चावल धो के अच्छे से भीगो दिये थे और सबजियों में मैंने ली है प्याज गोबी गाजर बीन्स मटर और लिये है मैंने निटिला जिसको मैंने थोड़ा सा नमक डाके गरम पानी में अच्छे से भीगो दिया है ताकि अच्छे से फूल जाए और आज कूकर में बनाने का मन नहीं था और कड़ाई मैंने अभी धोई थी क्योंकि अभी इसी में मैंने गाजर के हलवे की रेसिपी शूट करी है तो थकान भी हो गई थी वर सोचा चलो काम तो करना है तो साथ साथ वीडियो शूट कर दी जाए चलो के लिए वाश बाबु कर आए हूँ अभी शबजी लेकर आई ही हूँ अलूश्क के फटम थे तो बाबु के लिए अलूबर ने रखें जैसा कि आप लोग जानते हैं जाए कि बिना अलू की वोती नहीं खाता है तो चले आइल को गरम होने देते हैं तो जब तक आइल गरम होता है मैं इसमें काट लेती हूं हरी मिर्ची और सुखी लाल मिर्ची तो आज में इसमें लाल मिर्ची नहीं डालने वाले हूं मिर्ची का पाउडर नहीं डालने वाले हूं तो इसी से हम फ्लेवर लाएंगे मिर्चे का बस दोनों को एक साथ काट रूँगी सूखी वाली भी आप चाहें तो सूखी वाली साथ भी रख सकते हैं बीना काटे भी डाल सकते हैं बीना तोड़े तो एक बाबु दो आ गया मेरा तो चलिए और गरम हो गया है डालते में जीरा साथ में डालूँगी प्राज और इसी के साथ में में मतर भी डालूँगी ताकि जो मतर हैं वह अच्छे के सॉस को रहेंगी जोड़ा सा डालेंगी में मख लगबग आदी से मख जिसना शाइब और इसके मिलाची पांक से साथ में अब भर भी आपकी जो मतर हैं अच्छे से तॉप देगां तो चलिए जोब कल नटा देते हैं आप देख रहें तो आज भी थोड़े थोड़े लाल हो गये हैं और मतर सबदी पक रहें और साथ साथ हम यह सबजी भी डाल देंगे अच्छे से अब धतन लगाने के जुरत नहीं है इसको ऐसे ढूंएंगे जाकि सब्यांते हैं अच्छे से पख जाएं और पहले डालन थी में मिर्शी तो इसको साइड कर देते हैं थोड़ा से सब्रें को और र मेर्ची को बिल देते हैं मेर्ची मेर्ची रखना है इसके बार पिफे मेर्ची सब्सक्राइब मेर्ची के सब्सक्राइब बार के इसके इसके मेर्चे की दट्वन कर गए मेर्चा अव्य कुछ नहीं डालने ज़े मेर्चे से शॉक्षा पांच मेर भूनेंगे हम अच्छे से, फुलासा नमक और दाल देरी हूं, बाकी सब्जे के साथ से, ताकी सब्जियां जो हमारी फिकीन आ रहे हुआ, और अच्छे से, गोबी, गाज़, और दीन्स जो है, जाई हो जें अच्छे से, सब्जियां अच्छे से, भून गूए है, अब इसी में डाल देगे हैं, हम पानीजे में चोड़के अच्छे से, निप्रिला, दालेंगे इसमें मसाला, मसाले में डालेंगे थोड़ी सी हल्डी, और आदी चमाश लाल मेच, हल्डी थोड़ी और दाल गई हैं, बूऴी सिर्श के अच्छे से, जरे में डालेंगे निपलीजें, पुलाओं में, मिची कम रखो ना, मैं डाली नहीं थे मिनका फिल मप बोलना, भाई ला रहा है, तो देखे, मसाला हमारा अच्छी से भून गया है, देखे, मसाला भून गया है, अब मैं जाल डालेंगे इसमें टावल, अब देखे रहे हैं, बिल्कुल सिंपल बनाए है, मैंने, कोई खड़ा मसाला नहीं डाला है, कोई घरम मसाला नहीं डाला है, और साथ में मैं डाल रहे हैं, इसमें हरा धनिया, खुब साड़ा, अब हम डालेंगे इसमें, स्वादा नुसार नमक, उतना डालेंगे उस हिसाब से, क्योंकि हमने सब्रियों में भी पहले डाला हैं, पानी डाला, भी चेक भी सकते हैं, पम यह जादा, अपने टेश के हिसाब से डाल सकते हैं, और को राइड के इसमें डाल हैं, तो डवल गिलास डालूँगी, कि कड़ी एफुपणो बादे जनके। एक, दो, तीन, और आधर गिलास में एक्स्ट्रा डालूँगी, क्योंकि यह पुलाओ है, थोड़ा सब्जियां में भी पानी जाएगा, और खुला बनाने से थोड़ा पानी एक्स्ट्रा लगता है, गेस को कर दिया है में फुल, ताकि एक उभाला आजे अच्छे से, देखे, इतना ही कलर्फुल लग रहा है, मस्सा, अभी एक बार अच्छे से हिला के, इस तरीके से आप हाद में नमक चेक कर सकते हैं, थोड़ असा नमक और जाएगा, क्योंकि ये बीना सबजी के हमको खाना है, देखे, कितना ही बल्या मस्स, कलर्फुल लग रहा है, एक बाला आजाएगा, उसके बाद मैं गेस को सिंद करके भुग दोंगी, देखे, इस में बाला आने लगा है अच्छे से, और अब मैं इसको गेस को हिडिन फ्रो करके, डग दूँगी, जब तक हमारे चावल अच्छे से पक न जाएगा, एक बार खोल के बीच में हिला दूँगी, अच्छे दोस्तों एक बार खोल के चेक कर लेते हैं, और इसको गिला देते हैं एक बार, और फिर से एक बार ढख देंगे, अच्छे दोस्तों खोल के चेक करते हैं, अच्छे लग रहे हैं, अच्छे देखिए कितने ही खिले खिले बने हैं हमारे चावल, अच्छे को करते हूँ बन और दो मिनिट रखते हैं दम पे दो तो पांच मिनट अब फिर मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ, चावल हमारे बिल्कुर रेडी है, गैस को आफ कर दिया है मैंने और आपको मैं दिखाती हूँ ये बन गई है हमारे वेज बिरयान, तो चलिए दोस्तों करते हैं आपके लिए वेज बिरयानी सर्व, ये बास्मती राइज नहीं है, ये यहां के लोकल है, जीरा सर्राइज, और आप देख सकते हैं, उसकी बिरयानी भी, कितनी ही मस्त और खिली खिली बनी है, और इसका टेस्ट नॉर्मल चाबल का बहुत ही टेस्टी होता है, मेरे तो मुमे पानी आ रहा है, कि आपके भी आ रहे हैं, तो आपको भी अगर खानी है, तो इसी तरीके से एंज्जॉई कर सकते हैं, तो बताइए फिल दोस्तों कैसी लगी आज की रेसिपी आपको वेज बिरयानी की, है न, बहुत ही मस्त और बहुत ही आसान, और कोई साम जाम भी नहीं, अलग से करने का, कि अलग से सबजियों को पकाओ, चावल को अलग से पकाओ, फिर में मिलाओ, तो बहुत ही आसान तरीके से और खिली-खिली, बहुत ही टेस्टी और यमी वाली वेज बिरयानी बनके तयार है, आप लोग के लिए, तो आप लोग भी एंज्जॉई कर सकते हैं, एक टेस कराना तो बनता है, जब बर्दस एं, यम्यम वाली, बहुत गरम हैं, वेरी टिस्टी, वेरी यम्मी, तो आपको भी अगर enjoy करने हैं, तो आप बना सकते हैं मेरे तरीके से, और आपको recipe कैसे लगी मुझे जरूर बताएगा, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो like, comment और share जरूर करेगा, अपनों के साथ, अपने अपनों के साथ, अपने चाहने व करते हैं, आज की recipe को enjoy.